लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ ही नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।
राजस्थान में बुधवार दोपहर तीन बजे तक कोरोना संक्रमण के 144 नए मामले दर्ज किए जा चुके हैं। इनमें संक्रमण के सबसे ज्यादा चौसठ मामले झालावाड़ में सामने आए हैं। इसके अलावा कोटा में 18, जयपुर में 15, जोधपुर में 13, नागौर में 12, भरतपुर में आठ, सीकर में सात, झुंझुनू में दो, बीकानेर, भीलवाड़ा, डूंगरपुर, दौसा और करौली में एक एक कोरोना संक्रमित की पुष्टि की गई है। इसी के साथ प्रदेश में कोरोना संक्रमित मरीजों का आंकड़ा सात हजार छह सौ अस्सी पर पहुंच गया है। इनमें दो इटली के नागरिक, इकसठ विस्थापित और 50 बीएसएफ के जवान भी शामिल हैं। वहीं दो मरीजों की जयपुर में कोरोना संक्रमण से मृत्यु हो गई है। इसी के साथ प्रदेश में कोरोना संक्रमण से मरने वालों की संख्या एक सौ बहत्तर हो गई है। यह जानकारी राजस्थान राज्य स्वास्थ्य मंत्रालय के द्वारा दी गई है। बहरहाल बता दें कि कोरोना संक्रमण प्रदेश के 33 में से 32 जिलों में अपनी दस्तक दे चुका है। बीते मंगलवार को भी प्रदेश में संक्रमण के 236 नए मामले दर्ज किए गए थे। आए दिन संक्रमण के मामलों में इजाफा होता जा रहा है। हालांकि राहत की खबर यह है कि राजस्थान में कोरोना से रिकवर होने वाले मरीजों की दर भी काफी बेहतर है। प्रदेश में कोरोना को हराकर चार हजार तीन सौ इकतालीस मरीज बिल्कुल स्वस्थ हो चुके हैं, जिनमें से तीन हजार सात सौ उन्यासी लोगों को अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया है। बुधवार को भी संक्रमण से सड़सठ मरीज रिकवर हुए हैं, जबकि 12 लोगों की अस्पताल से छुट्टी कर दी गई है। अब प्रदेश में कोरोना वायरस के तीन हजार एक सौ सड़सठ एक्टिव केस बचे हैं, जिनका अस्पताल में इलाज चल रहा है। बता दें कि प्रदेश में कोरोना संक्रमण के मामलों में तेजी से इजाफा प्रवासियों के राजस्थान लौटने के कारण हुआ है। हालांकि प्रदेश की गहलोत सरकार संक्रमण के फैलाव को रोकने के लिए प्रयासरत है। संक्रमण के फैलाव को रोकने के लिए अन्य राज्यों से आने वाले प्रवासियों को चौदह दिन के अनिवार्य क्वारंटाइन में रखा जा रहा है।